Hello student, this is Arti Chaudhary. Good morning, Radhe Radhe, Ram Ram. कैसे आप सब? बढ़िया, फर्स्ट क्लास। एक बार जरा कमेंट करके कंफर्म करेंगे कि ऑडियो वीडियो सब कुछ आपका ऑल ओके है। चलिए भाई, क्लास आपकी लाइव हो चुकी है। जो भी बच्चे इस समय प्रेजेंट है एक बार मुझे कंफर्म करेंगे कि ऑडियो वीडियो आपका सब कुछ ऑल ओके है, बताइए फटाफट। और जो भी बच्चे नए हैं डेली क्लासेस के लिए बच्चा आप लोग चैनल को सब्सक्राइब जरूर करेंगे। साथ ही साथ आप लोग बच्चा एप्लीकेशन को भी डाउनलोड करके रखेंगे, क्योंकि बहुत सारी फ्री में चीज़ें आपको एप्लीकेशन पर प्रोवाइड कराई जाती हैं। अब आज का आपका चैप्टर क्या रहेगा, ब्रेन। यदि मैं आपसे ब्रेन के कुछ बेसिक टर्म्स की बात करूं तो ब्रेन आपका कैसा ऑर्गन है? भाई ब्रेन हमारा एक मस्कुलर ऑर्गन है, एक मांसपेशीय अंग है, जिसको प्रोटेक्ट कौन करती है? आपकी क्रैनियम, यानी आपकी जो खोपड़ी है बच्चा, ये इसको प्रोटेक्ट प्रोटेक्ट करती है। ठीक है, तो चलिए बच्चा क्लास को एक बार आगे बढ़ाते हैं, देखते हैं कुछ आपके बेहतरीन क्वेश्चन। मनुष्य का मस्तिष्क कितने भागों में विभाजित है, यानी ब्रेन को हम कितने पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं बताइए। ब्रेन को हम कितने पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं बताइए। मनुष्य का मस्तिष्क कितने भागों में विभाजित है? ब्रेन को हम कितने पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं? तो बच्चा तीन पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं। एक होता है आपका फोर ब्रेन, अग्र मस्तिष्क, मिड ब्रेन, मध्य मस्तिष्क और हिंड ब्रेन, पश्च मस्तिष्क। ठीक है, ये बच्चा हम लोग इसको तीन पार्ट में आपका डिवाइड कर सकते हैं। मानव के मस्तिष्क में स्मरण क्षमता कहाँ होती है, यानी हमारे दिमाग का सबसे इंटेलिजेंट पार्ट कौन सा है बताइए। हमारे दिमाग का सबसे इंटेलिजेंट पार्ट कौन सा है, या मेमोरी पावर सबसे ज्यादा किसके पास होती है? मेमोरी पावर हो गया, इंटेलिजेंट पार्ट हो गया, इन सबका एक ही आंसर होता है। आपका जो फोर ब्रेन है, अग्र मस्तिष्क है, उसमें तीन पार्ट होते हैं। एक होता है सेरिब्रम, दूसरा होता है थैलेमस, ठीक है, और तीसरा होता है हाइपोथैलेमस। ठीक है बच्चा, क्या? हाइपोथैलेमस। ये तीन पार्ट होते हैं किसके अंदर? आपके फोर ब्रेन यानी कि अग्र मस्तिष्क के अंदर। यहां पर मैंने आपको बताया है फोर ब्रेन यानी कि जो आपका सेरिब्रम होता है, इस सेरिब्रम में आपके चार लोब होते हैं, frontal lobe, parietal lobe, occipital lobe and temporal lobe. एक और होता है बीच में जिसका नाम होता है हिप्पोकैम्पस, जिसको हम दिमाग की बच्चा क्या बोलते हैं, हार्ड ड्राइव बोलते हैं। मतलब जो चीज एक बार हिप्पोकैम्पस में सेव हो गई वो सेव हो गई, वो आप लाइफ टाइम कभी नहीं भूल सकते। फ्रंटल लोब का काम होता है बच्चा, जितने भी आप आईक्यू लेवल की चीजें होती हैं, क्विक रिस्पॉन्स वाली चीजें जो होती हैं, वो आप फ्रंटल लोब से सॉल्व करते हो। यदि मैं बात करूं आपसे पैराइटल लोब, तो जैसे रीजनिंग के क्वेश्चन होते हैं ना, वो पैराइटल लोब आपका एक्टिवेट होता है। साथ ही साथ जितने भी लॉजिकल चीजें होती हैं इन सब पर आपका पैराइटल लोब ही कार्य करता है। देन उसके बाद में ओसिपिटल लोब कंट्रोल करता है विजुअल एक्टिविटीज को, डिस्टेंस एंड डायरेक्शन को, और टेम्पोरल लोब आपका करता है किसको बच्चा, ड्रीम फॉर्मेशन। किसको बच्चा, ड्रीम फॉर्मेशन।
समझ में आई? ठीक है, चलिए भैया आगे बढ़ते हैं। मस्तिष्क में दृश्य जानकारी की निर्णय और व्याख्या किसके साथ जुड़ा हुआ है? मस्तिष्क में दृश्य की दृश्य जानकारी की निर्णय और व्याख्या किसके साथ जुड़ा हुआ है बताइए। पीडीएफ बेटा आपको मिलेगी, आप एप्लीकेशन पर जाइए, science by Arti mam के नाम से कम्युनिटी मिलेगी, फॉलो कर लेना। मस्तिष्क में दृश्य जानकारी की निर्णय और व्याख्या यानी कि विजुअल एक्टिविटीज को दिमाग का कौन सा हिस्सा कंट्रोल करता है? तो अभी मैंने आपको बताया डिस्टेंस एंड डायरेक्शन या विजुअल एक्टिविटीज को कंट्रोल करता है कौन बच्चा आपका? ओसीपिटल लोब। ओसीपिटल लोब आपके ब्रेन के अंदर सारी विजुअल एक्टिविटी, मतलब आपने बहुत बार ऐसा देखा होगा ना, आप एक रास्ते पर गए जहां पर गूगल मैप आपका काम नहीं करता, आप उस रास्ते पर गए पूछते पूछते किसी से भी कि भैया ये कहाँ पड़ेगा, ये कहाँ पड़ेगा, और जब आप वापस आए तो आप अपने आप उस रास्ते से ठीक ठाक वापस आ जाते हो, किसी से पूछते नहीं हो। तो होता क्या है आपके ब्रेन के अंदर ये जो ओसीपिटल लोब है ये एक मैप क्रिएट कर देता है, मतलब जो भी आपकी आंखों ने देखा उसको एज इट इज आपके दिमाग में उतार दिया, जिससे क्या होता है आपको वो चीजें याद हो जाती हैं। चलिए, मानव मस्तिष्क का सबसे बड़ा हिस्सा है, मानव मस्तिष्क का सबसे बड़ा हिस्सा है, मानव मस्तिष्क का सबसे बड़ा हिस्सा इनमें से कौन सा है? तो बच्चा मानव मस्तिष्क का सबसे बड़ा हिस्सा इनमें से कौन सा है? फोर ब्रेन, मिड ब्रेन और हिंड ब्रेन में से आपका सबसे बड़ा है बच्चा फोर ब्रेन, ठीक है। और फोर ब्रेन में भी सबसे बड़ा कौन सा होता है? सेरिब्रम। फोर ब्रेन के टू बाई थर्ड हिस्से में, फोर ब्रेन के टू बाई थर्ड हिस्से में आपका सेरिब्रम ही पाया जाता है। ओके, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। दिमागी बुखार निम्नलिखित में से किसके कारण फैलता है? दिमागी बुखार निम्नलिखित में से किसके कारण फैलता है बताइए। दिमागी बुखार निम्नलिखित में से किसके कारण फैलता है? तो यदि आपको कोई भी मॉस्किटो काट ले तो आपको पता है कोई भी मॉस्किटो, चाहे उसके अंदर कोई आपका प्रोटोजोआ है, बैक्टीरिया है या वायरस है, यदि इन सब के जरिए आपको कोई भी बुखार होता है तो कोई भी बुखार, इवन आपका नॉर्मल कोल्ड भी, ये भी हमारे नर्वस सिस्टम को अफेक्ट करते हैं। और बहुत बार यदि ये वायरस और बैक्टीरिया हमारे शरीर में ज़्यादा बढ़ जाते हैं तो बच्चा आपको दिमागी बुखार हो जाता है, मतलब सीधे आपके दिमाग को हिट करते हैं। मस्तिष्क के दो गोलार्ध को कौन जोड़ता है? हमारा जो ब्रेन है ना, ये जो आपका ब्रेन है, है ना, जिसमें आपने बहुत सारा कूड़ा करकट भरा हुआ है अच्छी चीज़ों के अलावा, है ना, क्योंकि आपको कोई अच्छी चीज़ नहीं करनी होती, आपको कोई गुड हैबिट्स में नहीं जाना होता। कितनी बार मैं आपको क्लासेस में बताती हूँ, पेड क्लासेस में एंड सब जगह आपको सजेस्ट करती हूँ कि भैया सुबह सुबह उठ के जितना हो सकता है मंत्र उच्चारण कीजिए, जितना हो सकता है सुबह सुबह उठ के पेड़ पौधों के आसपास अपना समय आप व्यतीत करेंगे तो इन सबसे इट इज़ ट्रू, मेडिकली ये बात सच है, इन सबसे आपकी हेल्थ इंप्रूव होगी। साथ ही साथ हमारे शरीर के अंदर कुछ ऐसे हार्मोन रिलीज होते हैं जो हमारे अंदर पॉजिटिव एनर्जी क्रिएट करते हैं।
है ना। आपको लगेगा मैडम science की टीचर है और हमें बता रही है मंत्र उच्चारण करो, बट ये बात सच है। मैंने ओम वाला आपका शॉर्ट भी बनाया था कि ओम जब हम लोग प्रोनाउंस करते हैं, अगर आप दिन में दस बार भी करते हो, आपने देखा होगा कितने सारे बच्चों के उस पर कमेंट आए हैं कि मैम हम तो बहुत बार करते हैं, दिन में पचास बार करते हैं, वो आपकी अच्छी बात है, लेकिन मिनिमम यदि तुम दस बार करते हो ना ओम की जब आप प्रोनाउंसिएशन करते हो, जब उस ध्वनि को आप बोलते हो, तो आपकी एक तो वोकल कॉर्ड, ये जो वोकल कॉर्ड में जो वाइब्रेशंस बनते हैं ये आपकी आवाज की क्वालिटी को अच्छा करते हैं, और साथ ही साथ ऐसे हार्मोन, देखो जब भी आप कुछ भी बोलते हैं ना, तो बोलते समय जैसे आप गुस्से में बोलते हो, है ना, तो क्या होता है अचानक से आपके दिमाग के अंदर वो सारे नेगेटिव हार्मोन सीक्रेट होते हैं जिससे आपको और ज्यादा गुस्सा आता है, है ना। जब आप शांत होते हो, आराम आराम से बात कर रहे हो, यानी जो भी वाइब्रेशन हमारी बॉडी के अंदर क्रिएट होते हैं ना, वो सब हमारे शरीर में हार्मोन सीक्रेशन में मदद करते हैं। तो जब आप ओम की ध्वनि को प्रोनाउंस करते हो तो ये माना जाता है कि कुछ ऐसे हार्मोन जैसे डोपामिन हो गया, एंडोर्फिन हो गया, सेरोटोनिन हो गया, ये सब ज्यादा रिलीज होते हैं जिससे इंसान पॉजिटिव और ऑप्टिमिस्टिक फील करता है। तो आप लोग एक हफ्ता इस चीज को करके देखिए, यदि नहीं होता है फिर उसके बाद में स्पेशली वो बच्चे जो बहुत ज्यादा डिप्रेस फील करते हैं, है ना, दिमाग की ही एक बीमारी है जो आजकल आपने बहुत ज्यादा सुना होगा, डिप्रेशन, है ना। कितने बच्चों को डिप्रेशन है एक बार बताना, मैं पेड क्लास में भी पूछती रहती हूँ। तो देखो हमारा जो दिमाग है ये दो पार्ट में इस तरह से हेमिस्फेयर्स में डिवाइड है, और इसमें एक पार्ट होता है बीच में जिसको बोलते हैं कॉर्पस कैलोसम, जो इन दोनों को जोड़ने का कार्य करता है। देखो बहुत सारे बच्चों का आंसर आना शुरू भी हो गया कि यस मैम हम डिप्रेशन में हैं, ठीक है, मतलब बहुत सारे बच्चे इस बात को मानते हैं एक्चुअली कि वो डिप्रेशन में है। मैं आपको बता देती हूँ, डिप्रेशन जैसी कोई बीमारी एग्जिस्ट नहीं करती है। हर वो इंसान जो ओवर थिंकर है वो अपने आप को डिप्रेशन में काउंट करेगा। अब से 20 साल पहले आप चले जाओ, नहीं तो छोड़ो 20 साल पहले भी, मैं मैं आपसे बोलती हूँ बीबी आप किसी गांव देहात में जाकर पूछो, है ना, किसी ताई से किसी अम्मा से कि मुझे ना डिप्रेशन हो गया, बोलेंगे ये कौन सी बीमारी हो गया भैया, हमने तो कभी ना सुनी, है ना, क्योंकि ये बीमारी है ही नहीं, एग्जिस्ट ही नहीं करती। आप लोग बहुत ज्यादा सोचे जा रहे हो, सोचे जा रहे हो, काम कुछ कर नहीं रहे हो, तो आपके शरीर में ऑटोमेटिक वो हार्मोन रिलीज होंगे, जैसे हैप्पी हार्मोन हो गया आपका, जैसे कि आपका डोपामिन हो गया, कम रिलीज होगा तो आप सुस्त फील करोगे, आपका काम करने का मन नहीं करेगा। तो भैया अगर तुम्हें इन सब चीजों से बाहर निकलना है ना, तो काम करने की आदत डालो, बिजी रखना सीखो खुद को, काम करो और सोचो कम, अपने आप आपकी चीजें निकल जाएंगी बाहर, ठीक है। अब देखो बच्चे, जैसे मान लिया कि ये आपका दिमाग का कौन सा हिस्सा है, लेफ्ट, और ये है आपका राइट। जो राइट वाला हिस्सा है ना, ये आपकी लेफ्ट बॉडी को कंट्रोल करता है, और जो लाइट लेफ्ट वाला हिस्सा है ये राइट बॉडी को कंट्रोल करता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। ब्रेन के अंदर जो फ्लूइड भरा होता है उसको हम क्या कहते हैं? हमारे ब्रेन के अंदर एक फ्लूइड भरा होता है, उस फ्लूइड को हम लोग क्या बोलते हैं?
ट्वेल्थ में science एंड सेकंड ट्रायल में आई डोंट नो बेटा, शहर स्टेनोग्राफर का मुझे इतनी नॉलेज नहीं है, सॉरी बच्चा। आप एक बार जो सेशन लग रहे होंगे चैनल पे उनसे इस बात को पूछ सकते हैं, गाइड आपको वो ज़्यादा अच्छे करेंगे, क्योंकि मैं स्टेनो में मेरा कोई रोल नहीं है। तो सेरिब्रो स्पाइनल फ्लूइड, क्या बच्चा सेरिब्रो स्पाइनल फ्लूइड होता है जो ब्रेन के अंदर भरा होता है। Outer covering of the brain is covered with, हमारे ब्रेन के ऊपर एक लेयर होती है जिसका नाम है मैनेंजिस, जिसका नाम है क्या बच्चा आपका मैनेंजिस। अब ये मैनेंजिस जो है बच्चा ये भी आपकी तीन लेयर से मिलकर बनी है, जिसको हम याद रखते हैं डैप से, ड्यूरामीटर, एर्केनोइड एंड पियामीटर। ठीक है, तो इनमें से बच्चा ये जो आपकी ड्यूरामीटर है, ये ड्यूरामीटर सबसे ऊपर वाली लेयर होती है आपके ब्रेन की। मस्तिष्क और रीढ़ की हड्डी मिलकर बनाते हैं, मस्तिष्क और रीढ़ की हड्डी मिलकर क्या बनाते हैं बताइए। हाँ आज बेटा C H S L science special होगी, मैं आपकी लगवाती हूँ स्पेशल सेशन। मस्तिष्क और रीढ़ की हड्डी मिलकर क्या बनाते हैं, तो देखो भैया ये आपका रीढ़ की हड्डी नहीं लिखेंगे आप लोग, इसको स्पाइनल कॉर्ड को हिंदी में मेरु रज्जु बोलते हैं, ये आपका गलत यहाँ पर ट्रांसलेट कर दिया है। ठीक है, ये आपका ब्रेन है, इस ब्रेन से एक बहुत मोटी सी नर्व, बिल्कुल इस जगह से आपकी एक अंदर की तरफ मोटी सी नर्व होती है और इस नर्व को प्रोटेक्ट करती है आपकी वर्टिब्री यानी कि रीढ़ की हड्डी। ये आपकी ब्रेन और ये आपका स्पाइनल कॉर्ड, तो ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड मिलकर दोनों क्या बनाती हैं, C N S, central nervous system. चलिए, मस्तिष्क तथा मेरु रज्जु पर चढ़ी झिल्ली में सूजन आ जाने वाले रोग को क्या कहते हैं? कुल मिला के इतना क्वेश्चन पूछा गया है कि यदि आपके ब्रेन के ऊपर जो झिल्ली है मैनेंजिस, यदि किसी भी बैक्टीरियल या वायरल इन्फेक्शन के कारण उसमें सूजन आ जाती है तो उस बीमारी को हम लोग क्या बोलते हैं? तो बताइए, तो उस बीमारी को हम लोग क्या बोलते हैं? ठीक है, तो क्या बोलते हैं बच्चा इसको हम लोग आपका मैनेंजाइटिस। क्या बोलते हैं भैया? मैनेंजाइटिस बोलते हैं। चलिए, निम्नलिखित तत्वों में से तंत्रिका फाइबर में आवेग के संचरण के लिए कौन सा आवश्यक है? हमारे ब्रेन के अंदर इंपल्स जनरेट करने में इनमें से कौन सा तत्व रिस्पॉन्सिबल है? या दिमाग में बिजली बनाने का कार्य इनमें से कौन करता है बताइए। दिमाग में बिजली बनाने का कार्य इनमें से कौन करता है बच्चा आपका सोडियम। देखो चाहे दिमाग पूछे या दिल पूछे, दोनों में आंसर आपका सोडियम ही होगा कि हमारे हार्ट और ब्रेन दोनों में ही इम्पल्स या आम भाषा में आप कह सकते हो बिजली बनाने का कार्य किसका होता है बच्चा? आपका सोडियम का होता है। माना जाता है कि हमारे ब्रेन में इतनी बिजली प्रोड्यूस होती है कि हम 200 वोल्ट का बल्ब तलक जला सकते हैं। और इसका मैं आपको एग्जाम्पल बताती हूँ। आपने मूवीज में ये वाले सीन बहुत ज्यादा देखे होंगे, जिसका दिमाग काम नहीं करता या जिसका हार्ट काम नहीं करता उसको बिजली के झटके, है ना, डेफिब्रिलेटर एक आपकी मशीन होती है, लेकिन हम आम भाषा में बोलते हैं ना कि उसको बिजली के झटके दिए जा रहे हैं, दिमाग ठीक काम करे, हार्ट ठीक काम करे। बहुत बार आपने देखा होगा कि ऐसे उसको प्रेस किया जाता है, बिजली के झटके उसको दिए जाते हैं तो और बहुत बार हार्ट काम करना शुरू कर देता है। वो कैसे? वो सिंपल सी बात है, हमारे शरीर में हार्ट और ब्रेन में या पूरी बॉडी में बहुत सारे आपके आयंस होते हैं, फ्री आयंस हैं तो ऑब्वियसली आपकी इलेक्ट्रिसिटी यानी कि इम्पल्स तो जनरेट होंगे ही। आप इस बात को आसान भाषा में और इस तरह से रिलेट कर सकते हैं। मानव मस्तिष्क का वजन कितना होता है बताइए? मानव मस्तिष्क का वजन कितना होता है? तो वजन कितना होता है? 1200 से 1400 ग्राम। अब लड़कियों में 100 ग्राम दिमाग कम होता है, है ना। लड़कियों में यदि मैं आपसे बात करूं तो आप बोल सकते हो कि भैया आपका साढ़े ग्यारह सौ से लेकर साढ़े बारह सौ, कुछ किताबों में 1200 से 1300 भी लिखा मिल जाएगा। मतलब ये बात सच है कि जो आप लोग बोलते हो ना, जैसे मान लिया आपकी सुबह ही अपनी बहन से लड़ाई हुई होगी तो आप क्या बोलोगे अपनी मम्मी से, मम्मी इसको बोल दो मेरे से फालतू बात ना करे, है ना, मुझे पता है इसके अंदर कितनी बुद्धि है, है ना, दिमाग कम है इसके अंदर, फालतू बात ना करे। तो इट इज़ ट्रू कि लड़कियों में 100 ग्राम दिमाग जो होता है वो लड़कों के मुकाबले कम होता है, है ना। खुशी मिल गई, देखो कितने खुश हुए सारे के सारे। अभी तक मैं आपको बोल रही थी कमेंट करने को, किसी का कमेंट नहीं आया था, लेकिन अभी देखो सारा का सारा आपने भर दिया एकदम बिल्कुल, है ना, स्माइल वाले उससे। लेकिन सुनो, रीजन सुन लो, लड़कियों का दिमाग वजन में कम होता है, सोचने समझने की शक्ति दोनों में इक्वल होती है, ठीक है। सोचने समझने की शक्ति बच्चा आपकी दोनों में क्या होती है, इक्वल ही होती है, ओके। तो सिर्फ दिमाग का ही वजन नहीं, हर एक बॉडी ऑर्गन का वजन कम होता है, क्योंकि लड़कों की हाइट ज्यादा है, लड़कों की विड्थ ज्यादा है, तो इसलिए हर एक बॉडी ऑर्गन का वजन बच्चा आपका ज्यादा रहेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, आपका क्या रहेगा अगला क्वेश्चन। मस्तिष्क इनमें से किसके लिए जिम्मेदार है? मस्तिष्क इनमें से किस चीज के लिए जिम्मेदार है? बहुत इजी क्वेश्चन है, इजी है ना भाई क्वेश्चन आपका ये। मस्तिष्क इनमें से किस चीज के लिए जिम्मेदार है? तो ब्रेन सोचने के लिए बिल्कुल, हार्ट बीट को भी रेगुलेट करता है, हमें सीधा खड़ा रखने में भी मदद करता है। कौन सा? सेरिब्रम, अनुमस्तिष्क। तो यानी कि आपके चारों के चारों ऑप्शन ही बच्चा यहाँ पर ठीक है। मानव मस्तिष्क का सबसे बड़ा हिस्सा इनमें से कौन सा है बताइए? मानव मस्तिष्क का सबसे बड़ा हिस्सा इनमें से कौन सा है?
तो मानव मस्तिष्क का सबसे बड़ा हिस्सा फोर ब्रेन, और फोर ब्रेन में भी कौन सा है बच्चा आपका? सेरिब्रम जो है ये आपका सबसे बड़ा हिस्सा है। ठीक है बच्चा, सेरिब्रम जो है ये आपका सबसे बड़ा हिस्सा होता है। ओके जी, चलिए अगला क्वेश्चन है, सेरिब्रम का संबंध इनमें से किससे है? मतलब सेरिब्रम किसमें पाया जाता है बताओ। इससे ज्यादा इजी क्वेश्चन क्या हो सकता है? मतलब रिलेट करते हुए क्वेश्चन मैं आपको करा रही हूँ, यदि आपके यही क्वेश्चन एग्जाम में आए तो आप कैसे बात बनेगी, है ना, कैसे बात बनेगी। तो सेरिब्रम क्या है भैया आपका? सेरिब्रम बेसिकली आपका यहाँ पर हार्ट से कनेक्टेड है। बहुत सारे बच्चों ने आंसर दिया है मैम हार्ट से। इसके जस्ट पीछे वाला क्वेश्चन देखना जरा एक बार तुम लोग, अभी बताया था सबसे बड़ा हिस्सा आपका सेरिब्रम होता है, तो फिर भी तुम लोग हार्ट आंसर दे रहे हो भैया, ब्रेन से कनेक्टेड होता है, ब्रेन से कनेक्टेड होता है। ए पता नहीं लीवर कहाँ से बच्चे आंसर दे रहे हैं, बहुत बढ़िया। मानव मस्तिष्क के निम्नलिखित भागों में से कौन सा खाना निगलने और उल्टी करने के लिए रिस्पॉन्सिबल, यानी दिमाग का कौन सा हिस्सा है जो आपको डकार का आना, पलकों का झपकना, छींक का आना, जम्हाई का आना, उल्टी का आना, ठीक है, इन सब के लिए जितने भी इनवॉलेंट्री फंक्शंस होते हैं इन सब के लिए कौन रिस्पॉन्सिबल होता है बताइए। तो क्या है बच्चा आपका? Medulla oblongata. यदि मैं आपसे हिंड ब्रेन की बात करूं, पश्च मस्तिष्क की बात करूं, तो तीन पार्ट होते हैं। एक आपका होता है बच्चा पोन्स वैरियोलाई, और दूसरा आपका होता है क्या? मेड्यूला ओब्लोंगाटा, ठीक है, और तीसरा आपका क्या होता है? तीसरा आपका होता है भाई क्या? सेरिब्लम, यानी कि अनुमस्तिष्क। ठीक है जी, सेरिब्लम यानी कि अनुमस्तिष्क। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आपका, ओसीपिटल लोब इनमें से किसको कंट्रोल करती है? ओसीपिटल लोब हमारे शरीर में इनमें से किस प्राइमरी सेंसरी एरियाज को कंट्रोल करती है? तो ओसीपिटल लोब मैंने अभी आपको बताया था भैया, मैप क्रिएट करने का कार्य यानी डिस्टेंस एंड डायरेक्शन को कंट्रोल करती है। मानव मस्तिष्क की पीनियल ग्रंथि मेलाटोनिन को ब्लैंक से संबंधित करती है। मानव मस्तिष्क की पीनियल ग्रंथि मेलाटोनिन को ब्लैंक से संबंध करती है। तो पीनियल ग्लैंड आपके ब्रेन में पाई जाती है, पीनियल, हाइपोथैलेमस एंड थैलेमस, ये तीन ग्रंथियां हैं जो आपके दिमाग में पाई जाती हैं। इनमें से पीनियल ग्लैंड आपका एक हार्मोन बनाती है मेलाटोनिन, जिसको हम नाइट हार्मोन के नाम से भी जानते हैं या स्लीप हार्मोन के नाम से भी जानते हैं। मतलब आपको रात को रात को सुलाने का और सुबह उठाने का कार्य यही हार्मोन करता है। मेलाटोनिन की यदि मैं आपसे बात करूं तो मेलाटोनिन आपका एक पिगमेंट बनाता है जिसका नाम है मेलानिन।
मेलानिन यदि आपके शरीर में ज्यादा बनेगा तो आपका रंग काला हो जाएगा और यदि कम बनेगा तो आपका रंग कैसा रहेगा भैया? गोरा रहेगा। ओके, अब यहाँ पर क्या है बच्चा, आपका स्किन कलर के लिए कौन रिस्पॉन्सिबल है? आपका मेलाटोनिन है। ओके, चलिए, मस्तिष्क के किस भाग का कार्य सोचना और समझना होता है? मस्तिष्क के किस भाग का कार्य सोचना और समझना होता है, बताइए। मस्तिष्क के किस भाग का कार्य सोचना और समझना होता है? तो भैया फोर ब्रेन का। किसका होता है बच्चा? ये आपका फोर ब्रेन का कार्य होता है। ठीक है, तीनों में सबसे बड़ा कौन सा है आपका? फोर ब्रेन। ओके, और सबसे छोटा कौन सा है? मिड ब्रेन है। ओके जी, एक सेकेंड यहाँ पर। चलिए जी, अगला क्वेश्चन है बच्चा कि हमारे दिमाग में जो फोर ब्रेन है ये सबसे डेवलप्ड पार्ट है, और हाइपोथैलेमस जो आपका दिमाग है, जो हिस्सा है फोर ब्रेन का, ये आपको भूख और प्यास के बारे में बताता है। और तीसरा ऑप्शन है कि हमारे नर्वस सिस्टम की सबसे छोटी इकाई न्यूरॉन है, और साथ ही साथ न्यूरॉन जो है ये हमारे शरीर की सबसे लंबी कोशिका है। क्या चारों स्टेटमेंट आपकी यहाँ पर सही है? क्या चारों स्टेटमेंट आपकी यहाँ पर सही है, बताइए। ठीक है, तो भैया चारों की चारों स्टेटमेंट ही आपकी यहाँ पर सही है, क्योंकि सेरिब्रम सबसे ज़्यादा डेवलप्ड पार्ट है, सबसे इंटेलिजेंट पार्ट है, और हाइपोथैलेमस वो मेरी नींद, मेरी भूख, मेरा चैन, मेरी प्यास लौटा दो, इन सब के लिए रिस्पॉन्सिबल हाइपोथैलेमस ही होता है। हमारे दिमाग की सबसे छोटी इकाई न्यूरॉन हमारी कोशिकाएं होती हैं, और साथ ही साथ न्यूरॉन हमारे शरीर की सबसे लंबी कोशिका होती है। निम्नलिखित में से किसका मस्तिष्क उसके शरीर के अनुपात में सबसे बड़ा है? निम्नलिखित में से उस किसका मस्तिष्क उसके शरीर के अनुपात में इनमें से सबसे बड़ा आ, किसका है? बॉडी के हिसाब से बच्चा डॉल्फिन, और साथ ही साथ इंसान के बाद सबसे ज्यादा इंटेलिजेंट जो आपका बच्चा मैमल्स में काउंट होती है वो कौन है? आपकी डॉल्फिन ही है। पीनियल ग्रंथि कहाँ पर स्थित होती है? पीनियल ग्लैंड कहाँ पाई जाती है, बताइए। पीनियल ग्लैंड आपकी कहाँ पर पाई जाती है? तो भैया ये आपकी बीच में प्रेजेंट होती है, between the right and the left hemisphere of brain, pineal gland आपकी पाई जाती है। निम्नलिखित में से किसे मनुष्य में मास्टर ग्रंथि के रूप में जाना जाता है?
ये भी आपकी ब्रेन में ही पाई जाती है। अभी बताया था पीनियल, पिट्यूटरी एंड हाइपोथैलेमस, ये तीन ग्लैंड है आपकी जो ब्रेन में पाई जाती हैं, जिनमें से पिट्यूटरी को हम लोग क्या बोलते हैं? मास्टर ग्लैंड बोलते हैं। ओके, चलिए, निम्नलिखित में से कौन सा न्यूरॉन का भाग नहीं है? डेंड्राइट, एक्सोन, बोमैन कैप्सूल या सेल बॉडी। इनमें से कौन सा हिस्सा आपका न्यूरॉन का नहीं है? तो डेंड्राइट, बिल्कुल आपको पता है बच्चा, ये जो आपकी शाखाएं हैं ये क्या हैं? आपकी डेंड्राइट्स हैं। एक्सोन आपको पता है, ठीक है, ये आपके क्या होते हैं? एक्सोन प्रेजेंट होते हैं। बोमैन कैप्सूल आपका न्यूरॉन्स में नहीं पाया जाता, और सेल है तो देखो सेल बॉडी तो प्रेजेंट होगी ही, तो बोमैन कैप्सूल जो है ये आपका यहाँ पर न्यूरॉन का हिस्सा नहीं है। दो न्यूरॉन्स के बीच की जगह को क्या कहते हैं? दो न्यूरॉन्स के, मान लिया ये आपका एक न्यूरॉन है, ठीक है, और ये आपका एक न्यूरॉन है, इन दोनों के इस बीच की जगह को क्या कहते हैं? एक्सोन, हेनले लूप, साइनेप्स या डेंड्राइट्स। बहुत इजी है क्वेश्चन, क्योंकि एक्सोन अभी बताया, हेनले लूप तो बाहर ही कर दो, साइनेप्स या डेंड्राइट्स, डेंड्राइट्स भी नहीं होंगे, है ना, मैंने अभी बताया जो शाखाएं होती हैं वो आपकी डेंड्राइट्स हैं, तो आपके पास में एक ही ऑप्शन बचा, क्या? साइनेप्स। दोनों के बीच के गैप को हम लोग क्या बोलते हैं? साइनेप्स बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सी कोशिका है जो माइलिन सीथ बनाने में मदद करती है? हमारे ही आपके न्यूरॉन का एक पार्ट होता है जिसको हम लोग माइलिन सीथ बोलते हैं। जैसे आपका ये एक्सोन है, इसके ऊपर इस तरह से कवरिंग होती है जिसको हम लोग माइलिन सीथ बोलते हैं, और इस माइलिन सीथ को बनाने के लिए कौन सी कोशिकाएं मदद करती हैं? इस माइलिन सीथ को बनाने के लिए कौन सी कोशिकाएं आपकी मदद करती हैं? स्वान सेल्स। कौन सी कोशिकाएं होती है बच्चा? स्वान सेल्स की मदद से ये आपका बनाया जाता है। Olfactory receptors in human being detect, हमारे शरीर के अंदर कुछ ओल्फैक्टरी रीजन पाए जाते हैं जिनका कार्य क्या होता है? ओल्फैक्टरी रीजन का बेटा रेलवे की सारी ही वैकेंसी कब आएंगी इस बारे में भी कुछ भी नहीं कह सकते हैं, है ना। कोई भी अपडेट होती है तो मैं हमेशा नोटिफिकेशन आपके साथ में शेयर करती हूँ, और हम तो भाई जनवरी से मैं आपकी क्लासेस ले रही हूँ और science की क्लासेस आपकी बंद भी नहीं हुई है रेलवे की, आपको ये बात पता है। लेकिन भाई वैकेंसी देखो आपकी कब निकलेंगी, हमारी तो छः महीने से लड़ाई जारी है और हम तो यही बोल रहे हैं कि भैया आपकी वैकेंसी आप लोग निकालो। अब देखते हैं रेलवे क्यों सोया हुआ है, कुछ समझ नहीं आ रहा है हमें। चुनाव से पहले तो वैकेंसी रिलीज करनी ही चाहिए और एक ना एक एग्जाम भी कराना चाहिए, ठीक है। तो रिसेप्टर्स जो होते हैं, ओल्फैक्टरी रिसेप्टर्स जो होते हैं, ये किसके लिए होते हैं? स्मेल के लिए, है ना। किसी भी चीज़ की अच्छी स्मेल है, बुरी स्मेल है, आपको यही बताते हैं। इनमें से कौन सा एक संवेदी अंग नहीं है? इनमें से कौन सा आपका एक सेंसरी ऑर्गन नहीं है, बताइए। इनमें से कौन सा आपका एक सेंसरी ऑर्गन नहीं है?
कौन सा एक संवेदी अंग नहीं है? देखो आई, नोज, स्किन, ये सब तो होते हैं सेंसरी ऑर्गन, लेकिन इन सब के सिग्नल पता है कहाँ पहुंचते हैं? इन सब के सिग्नल आपके ब्रेन तक पहुंचते हैं। तो खुद ब्रेन की यदि बात करूं, इन सब के सिग्नल जरूर ब्रेन तक पहुंचेंगे, लेकिन खुद ब्रेन जो है ये आपका एक सेंसरी ऑर्गन नहीं है। थैलेमस और हाइपोथैलेमस मस्तिष्क के किस भाग में उपस्थित होते हैं? थैलेमस और हाइपोथैलेमस मस्तिष्क के किस भाग में उपस्थित होते हैं बताइए। तो थैलेमस और हाइपोथैलेमस मस्तिष्क के किस भाग में बच्चा आपके पाए जाते हैं? फोर ब्रेन में। किसमें पाए जाते हैं बच्चा? ये आपके फोर ब्रेन में। निम्नलिखित में से किसने प्रतिवर्ती क्रिया की खोज की थी? इनमें से किस साइंटिस्ट ने सबसे पहले बताया था कि भैया आपकी जो रिफ्लेक्स एक्शन है वो हमारे शरीर में, मतलब कोई भी चीज़ का गर्म लगना, ठंडा लगना, इन सबके सिग्नल आपके दिमाग तक पहुंचते हैं। ये बताने वाले सबसे पहले साइंटिस्ट आपके कौन थे? मार्शल होल थे। रो, रॉबर्ट हुक आपको पता है सोलह सौ पैंसठ में कोशिका की खोज की, की थी। थियोफ्रेस्टस को हम लोग फादर ऑफ बोटनी बोलते हैं। निम्नलिखित जीवों में से किसमें श्वसन अंग है लेकिन मस्तिष्क नहीं? इनमें से किसके अंदर रेस्पिरेटरी सिस्टम है बट ब्रेन नहीं पाया जाता? स्टारफिश। सो सिंपल, रटा हुआ होगा ये तो क्वेश्चन तुम्हें। What is MRI? MRI की फुल फॉर्म आपसे पूछी गई है। What is MRI? तो एमआरआई की फुल फॉर्म क्या होती है? Magnetic resonance imaging. सुई चुभोने पर निम्नलिखित अंगों में से कौन सा दर्द महसूस नहीं करेगा? बताइए। सुई चुभोने पर निम्नलिखित अंगों में से कौन सा दर्द महसूस नहीं करेगा? तो देखो, हमारे शरीर पर कहीं पर भी चोट लगती है या कुछ भी आपका बेसिकली कट लगता है, कोई आपको कोई पिन या सुई चुभोता है, तो इन सब का सिग्नल आपके दिमाग तक पहुंचता है। लेकिन यदि खुद दिमाग में आपके कोई सुई चुभोए ना तो उसको कोई दर्द महसूस नहीं होगा, क्योंकि सिग्नल ट्रांसफर आपका रुक ही गया है। ब्रेन तक ही सिग्नल पहुंचता था, ब्रेन के साथ ही गड़बड़ कर रहे हो तो भैया उसको आपका कुछ भी फील नहीं होगा। ठीक है, ये क्वेश्चन आप लोग एक बार रीड करेंगे और यही क्वेश्चन बच्चा आज का आपका होमवर्क भी रहेगा। अब वो बच्चे जो रेलवे की तैयारी कर रहे हैं, आप लोग बहुत मन से बच्चा मुझे पता है रेलवे की तैयारी कर रहे हैं, तो आपका सिंपल सा एक कॉन्सेप्ट है कि भैया देखो, जो भी बच्चे रेलवे की तैयारी कर रहे हैं, वैकेंसी तो देखो आएगी, वैकेंसी को कोई नहीं खा सकता। आप लोग सबसे पहले तो बच्चा आपको लिंक लगा हुआ मिलेगा, आप वहां से एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेंगे। और साथ ही साथ बच्चे जब एप्लीकेशन को आप लोग डाउनलोड कर लेंगे तो ये Adda247 की वेबसाइट है। यहाँ आपको कुछ इस तरह का होम पेज मिलेगा, इधर उधर कहीं नहीं जाना है, रेलवे पर क्लिक करना है और Railway Mahapack पर आज, आज रात 12 बजे तक फिर से आपकी डबल वैलिडिटी ऑन है, मतलब 2 साल तक तो वैकेंसी नहीं रुकेगी ना। सिर्फ रेलवे का महापैक लेना है आपको और कुछ नहीं लेना है। मेरा सारा science स्पेशल कोई भी बैच है ना, किसी भी टीचर का कोई स्पेशल बैच है, वो सब रेलवे के महापैक में फ्री में मिलता है। ये बातें आपको बहुत कम लोग बताते हैं, मुझे पता है, क्योंकि इसके फायदे हैं, इसीलिए मैं कभी कोई सेपरेट बैच आपको नहीं बताती हूँ किसी भी क्लास में, क्योंकि पैसा यही बचाता है। तो रेलवे का महापैक एक हज़ार रुपये में 2 साल के लिए आप लोग खुद ही पढ़ लो, इस पर लिखा हुआ मिल भी जाएगा। ALP technician, NTPC group D आपका लिखा हुआ है। इन सबके अलावा, इन सबके यदि मेरा मान लिया कोई science स्पेशल बैच जैसे रॉकेट science अभी चल रहा है, वो ऑटोमेटिकली Railway Mahapack वाले बच्चों को फ्री में मिला है, उनको कोई पैसा नहीं देना पड़ा। सेपरेट बैच लोगे फिर उसको अलग से परचेज करना पड़ेगा, ठीक है। इसमें टेस्ट सीरीज, ई बुक सब कुछ आपको फ्री में मिलता है। तो बेस्ट क्या है भैया, जिसमें आपका पैसा बच रहा है, अपना पैसा बचाओ और भैया रेलवे के महापैक में ही आप लोग, हाँ आई फ्लू पर भैया आपकी वीडियो बना दी है, उपचार भी मैंने आपको बता दिए हैं, थोड़ी देर में आपका अपलोड हो जाएगा, आप लोग वहां से इन्फॉर्मेशन गेन कर सकते हैं। और भाई देखो यहाँ पर आपके एमसीक्यू ही मैं कराती हूँ, थ्योरी एंड डिटेल जिसको पढ़ना है वो रेलवे के महापैक से आप लोग जुड़ जाइए, वहां पर बच्चा पूरी मैं आपको थ्योरी और एक्सप्लेनेशन, पूरे न्यूमेरिकल सब कुछ बच्चा वहां पर हम लोग आपका सॉल्व करते हैं। तो चलिए बच्चा अब आपसे मुलाकात होगी फिर कल क्लास में इसी समय पर 11 बजे। ये वीडियो का समय आपका बदल गया है क्लास का, सो प्लीज़ आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा लाइक एंड शेयर करेंगे जितना हो सकता है, ओके। बाकी मेरी तरफ से भी एक्स्ट्रा एफर्ट आपके लगते रहेंगे। जो भी आपका एग्जाम है, जैसे कल आपका CHSL का एग्जाम है तो आज मैं एक स्पेशल सेशन CHSL वाले बच्चों के लिए लूंगी। बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद।